ओम श्री गणेशाय नमः। आज के इस वीडियो में मैं आपको करवा चौथ की चार कथाएं सुनाने जा रही हूँ। जैसा कि चौथ नाम से ही स्पष्ट है, करवा चौथ व्रत में चार की संख्या का विशेष महत्व होता है, इसीलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको करवा चौथ की चार कथाएं सुनाने जा रही हूँ। साथ ही साथ आप करवा चौथ व्रत की पूजा विधि का वीडियो भी देख पाएंगी। तो चलिए व्रत कथा प्रारंभ करते हैं। करवा chauth vrat katha। एक समय पांडुपुत्र अर्जुन नीलगिरी पर्वत पर तपस्या करने चले गए थे। उनके पीछे उनके भाइयों और उनकी पत्नी द्रौपदी को अनेक संकटों का सामना करना पड़ा था। साथ ही द्रौपदी भी अर्जुन के विषय में चिंतित रहने लगी थी। तब एक दिन द्रौपदी ने भगवान श्री कृष्ण का स्मरण किया और उनके दर्शन देने के बाद उनको अपने कष्टों के विषय में बताया। तब शोकाकुल सती द्रौपदी को धैर्य बंधाते हुए श्री कृष्ण ने संकटों के निवारण हेतु एक प्राचीन कथा सुनाकर यह व्रतानुष्ठान करने का परामर्श दिया। उन्होंने द्रौपदी को बताया कि एक बार महिलाओं को कष्टों से दुखी देखकर पार्वती जी ने भोलेनाथ से ऐसा व्रत बताने को कहा जो कि सुहागन स्त्रियों को हर प्रकार से सुखी बनाए, उनके पतियों को दीर्घायु प्रदान करें, उन्हें सदा सुहागिन रखे। तब श्री शंकर जी ने उनको इस प्राचीन व्रत का वर्णन करके विवाहित स्त्रियों को हर प्रकार से सुख संपन्न रहने एवं उनके पतियों को दीर्घायु प्राप्ति करने वाला बताया। उन्होंने कहा कि एक समय एक ब्राह्मण परिवार था जिसमें चार पुत्रों के अलावा एक कन्या गुणवती थी। परिवार के सभी व्यक्ति धार्मिक थे और वर्ष के सभी व्रत, पूजा पाठ इत्यादि किया करते थे। एक बार कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को माँ बेटी तथा लड़कों की बहुओं ने करवा चौथ का व्रत रखा। सायंकाल तक व्रत पूजा की समस्त तैयारियां हो गईं। चंद्रोदय होने की प्रतीक्षा हो रही थी। घर में पूड़ी पकवान बन रहे थे। बेटी गुणवती को पकवानों की सुगंध ने उसकी भूख को जगा दिया। उसे भूखी और व्याकुल देखकर उसके दयालु भाइयों ने छल से भोजन कराने की सोची। उन्होंने पीपल वृक्ष की आड़ में नकली चंद्रमा दिखाकर बहन गुणवती से अर्घ दिलाया और उसे भोजन भी करा दिया। भोजन करने वह बैठी ही थी कि ससुराल से अचानक पति के देहांत की खबर आ गई। वह चीत्कार करती हुई अपनी ससुराल पहुंची तो वहां स्त्रियां तरह-तरह की बातें करने लगीं। कोई बोली व्रत खंडनी आ गई है, कोई कहती कि ये अपने पति को ब्याह होते ही चुड़ैल खा गई।
एक तो पति मरने का उसे गहरा सदमा लगा था और दूसरी स्त्रियों की ऐसी तीखी बातों से उसका मन इतना विह्वल हो गया कि वह धरती पर पछाड़ खा खा कर रोने लगी। हाय, मैं सचमुच ही राक्षसी हूँ, मैंने अपने पति को खाया है, सचमुच ही राक्षसी हूँ, मैंने अपने पति को खाया है। हाय, मैं इतनी भूखी थी कि मैंने भोजन नहीं, अपने पति को खाकर भूख बुझाई। इस तरह विलाप करती हुई वह गुणवती अपने पति के साथ सती होने के लिए भागी भागी शमशान पहुंच गई और चिता में कूदना ही चाहती थी कि चौथ माता ने उसे रोक लिया और बोली, बेटी, तुम्हारी भूल नहीं हुई, तुम्हें भाइयों ने भुलावे में डाल दिया था। देख, तेरा पति अब जीवित हो उठा है, तुम घर जाकर उसकी प्रतीक्षा करो। गुणवती घर पहुंची तो उसका पति वहां बैठा मिला। घर में चारों ओर खुशियां छा गईं। स्त्रियां कहने लगी कि गुणवती का पतिव्रत धन्य है और सत्य है। तब गुणवती सहित सभी स्त्रियों ने अगले साल करवा चौथ व्रत आने पर विधि पूर्वक पारण करने का निश्चय किया। कार्तिक कृष्ण पक्ष में जब फिर करवा चौथ व्रत आया तो गुणवती ने सभी विधियां विधि पूर्वक की। श्री कृष्ण जी बोले, हे द्रौपदी, तुम भी इस व्रत को करके अपने समस्त संकट दूर कर सकोगी। यह कार्तिक मास अगला ही मास है। तुम करवा चौथ व्रत को विधि पूर्वक करोगी तो अपने सभी संकटों से मुक्त हो जाओगी। बोलो चौथ माता की जय, बोलो श्री गणेश भगवान की जय, बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय। पहली कथा समाप्त। दूसरी कथा प्रारंभ। प्राचीन समय में एक पतिव्रता स्त्री थी, उसका नाम करवा था। वह अपने पति की सेवा करने में कभी भी कोई कमी नहीं छोड़ती थी। एक समय कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन उसका पति जब नदी में स्नान कर रहा था तो एक मगरमच्छ उसका पैर पकड़कर उसको नदी में ले जाने लगा। तब पति जोर जोर से करवा करवा कहकर पत्नी को मदद के लिए पुकारने लगा। पत्नी ने यह सब देखा तो उसने अपनी साड़ी से एक सूत खींचकर मगर की ओर फेंक दिया। वह उस सूत के धागे से बंधकर पति को आगे नहीं ले जा सका। करवा ने फिर धर्मराज को पुकारा। उस पतिव्रता की पुकार पर धर्मराज वहां उपस्थित भी हुए और बोले, हे पतिव्रते, कहो क्या चाहती हो? करवा बोली, महाराज, आप धर्मराज कहलाते हो और यहाँ अधर्म हो रहा है। देखो, मेरा पति नदी में स्नान कर रहा था तो इस मगरमच्छ ने उसे पकड़ लिया है।
आप उसे मारकर मेरे पति को बचाएं। यमराज बोले, हे पुत्री, मगरमच्छ की आयु अभी मरने की नहीं हुई है, अभी इसकी आयु शेष है, इसलिए मैं इसको मृत्यु तो नहीं दे सकता। करवा बोली, भगवान आप धर्मराज हैं, आपका धर्म दुष्टों को दंड देने का है, फिर आप ऐसा क्यों नहीं करते? धर्मराज उसकी बातें सुनकर मौन थे। तब करवा फिर बोली, तो अब मैं ही मगरमच्छ को नदी सहित नष्ट कर देती हूँ। यमराज बोले, ऐसा मत करो पतिव्रते, नदी के नष्ट होने से तो सभी प्राणी दुखी हो जाएंगे। ऐसा कहकर उन्होंने उसके पति को छुड़ाकर मगर को सीधा यमपुरी भेज दिया और कहा, देवी आज कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्थी है, श्री गणेश जी की पूजा का दिन है। तुम्हारे करवा नाम से यह गणेश चतुर्थी प्रसिद्ध होगी। जो सुहागने इस दिन पति की दीर्घायु के लिए चंद्रोदय होने पर अर्घ देकर पूजा करेंगी, उनकी इस व्रत के प्रभाव से समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आज तुम्हारा पतिव्रत धर्म भी धन्य हुआ जो तुमने अपने पति के प्राण बचाए। उसी समय से यह करवा चौथ व्रत पतिव्रताओं में प्रसिद्ध हुआ है। हे चौथ माता, जैसा पुण्य फल पतिव्रता करवा को आपने अपनी कृपा से प्रदान किया, उसी तरह समस्त पतिव्रताओं को उनके करवा चौथ व्रत का फल प्रदान करें, उनके पतियों को दीर्घायु एवं सुख प्राप्त कराएं। बोलिए चौथ माता की जय। दूसरी कथा समाप्त, तीसरी कथा प्रारंभ। एक वणिक परिवार में सात बेटों की बहुएं थीं। छह बहुओं के पीहर वाले तो बहुत ही धनी थे और भरे पूरे परिवार के थे, लेकिन सबसे छोटी सातवीं बहू के परिवार में कोई भाई बहन नहीं था तथा वह बहुत ही गरीब भी थे। इसी कारण से छह बहुओं के पीहर से बहुत सा दान दहेज आया करता था और उसके बाद भी उसके भाई जब तब भी आते तो बहुत सारा सामान लेकर के आते रहते थे। इस तरह परिवार में उन छह बहुओं का तो बड़ा मान सम्मान था। छोटी बहू से तो उसके सास ससुर भी प्रेम नहीं करते थे और उसे खरी खोटी सुनाते रहते थे। इसी से परेशान होकर एक दिन छोटी बहू घर से अकेली ही निकल पड़ी और बियावान जंगल में जाकर जोर जोर से रोने लगी, क्योंकि आज करवा चौथ व्रत का दिन था और उसकी जेठानियों के घर से करवा चौथ व्रत के लिए उनके भाई करवा और सौभाग्य की सामग्री की पिटारियां लेकर के आए थे। लेकिन छोटी बहू के घर में कौन था जो उसके लिए कुछ लाता। इसी से वह दुखी होकर जंगल में रोती हुई विचरने लगी।
एक नाग उसके रोने की आवाज़ सुन रहा था। वह अपने बिल में से निकलकर उसके सामने आया और मनुष्यों की बोली में पूछने लगा, बहन तुम क्यों रो रही हो? आज तो करवा चौथ का व्रत है, हंसी खुशी व्रत करो। छोटी बहू पहले तो नाग को देखकर डर गई, फिर साहस करके बोली, आज करवा चौथ व्रत का दिन है, सब बहुओं के भाई आज करवा और बहुत सा सामान लेकर के आए हैं। मेरे पीहर में कोई नहीं है जो मेरे लिए करवा और सामान लाता। काश मेरा भी कोई भाई होता जो मेरे लिए करवा लाता। यह सुनकर के नाग को दया आ गई और बोला, बेटी तुम अपने घर जाओ, शायद तुम्हारा कोई मुंह बोला भाई घर पर करवा लेकर के आए। यह सुनकर छोटी बहू घर आकर संतोष से सब कामों में लग गई। कुछ देर बाद एक मनुष्य आया और छोटी बहू की सास से बोला कि मैं तुम्हारी छोटी बहू का भाई हूँ, उसके बचपन में ही मैं बाहर जाकर रहने लगा था, अब घर आया हूँ, आज करवा चौथ है, मैं उसके लिए करवा और सुहाग सामग्री की पिटारी लेकर के, कपड़े लेकर के आया हूँ। सास ससुर और सभी बहुएं उसके लाए हुए बहुमूल्य सामान को आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगे। वाह, इतना सामान और इतना बेशकीमती। छोटी बहू ने प्रसन्न होकर अपने भाई का सत्कार किया और सास ससुर ने भी उसको प्रेम से भोजन आदि कराकर विश्राम करने को कहा। करवा चौथ का व्रत हंसी खुशी हो गया। अगले दिन छोटी बहू का भाई उसकी सास से बोला, माताजी मैं अपनी बहन को कुछ दिन घर ले जा कर के रखूँगा, आप इसे मेरे साथ भेज दें। सास ने उसे प्रसन्नतापूर्वक उस भाई के साथ भेज दिया। वह मनुष्य रूप में नाग नागों का राजा था। वह उसे ससुराल से अपने महल में लेकर के आया और बोला, बहन तुम जितने दिन रह सको यहाँ हंसी खुशी से रहो, अपनी इच्छा अनुसार खाओ पियो और सारे महल में जहाँ मर्जी हो वहाँ घूमो, लेकिन हाँ एक बात का ख्याल रखना कि सामने वाली नाद का ढक्कन उठाकर कुछ नहीं देखना। और अब छोटी बहू महल में आराम से रहने लगी। एक दिन जब भाई कहीं गया हुआ था तो उसने नाद का ढक्कन उठाकर देखने का विचार किया। उसने सोने महल में नाद के ढक्कन को उठाया तो उसमें से उसने नाग के बच्चे इधर उधर घूमते हुए देखे। जब उसे किसी के आने का आभास हुआ तो उसने जल्दी से उस ढक्कन को रख दिया। जल्दी जल्दी में ढक्कन रखने से एक नाग के बच्चे की पूंछ पर ढक्कन पड़ गया और वह उससे कट गई। शाम को नाग भैया आया तो बहन ने सच सच बात कह कर के अपनी गलती मानते हुए भाई से क्षमा मांगी। नाग भैया ने उसे क्षमा भी कर दिया।
लेकिन जिस नाग की पूंछ कट गई थी उसे लोग बंडा बंडा कह करके चिढ़ाने लगे और वह नाग बंडा बंडा नाम से बड़ा चिढ़ता था। उसने एक दिन नागिन माँ से पूछा कि उसकी पूंछ कैसे कटी। जब उसे मालूम हुआ कि उसकी बहन ने नाद का ढक्कन जल्दी जल्दी में रख दिया था तो उसकी पूंछ कट गई। बंडा बोला कि मैं उससे बदला लूँगा, मैं कुछ नहीं जानता। माँ ने उसे समझाया कि यह गलती से हुआ था, जानकर तो उसने नहीं किया था। बंडा बोला कि यह सब मैं नहीं जानता, मैं उससे ज़रूर बदला लूँगा। और एक दिन बंडा अपनी बहन के घर चुपचाप पहुंचकर छिप गया। वह अवसर की ताक में था कि उसे काटकर घायल करे। कमरे में जहां बंडा छिपा था वहां छोटी बहू भी बैठी थी। वहीं उसकी सास आई और बातों ही बातों में उसने बहू से पूछा, बहू तुझे सबसे प्यारा भाई कौन सा लगता है? बहू ने तुरंत प्रसन्न होकर कहा, माताजी मुझे तो बंडा भैया ही सबसे प्यारा लगता है। बंडा यह बात सुन रहा था। वह सोचने लगा, मुझे धिक्कार है जो मैं अपनी बहन को जानबूझकर काटने आ गया हूँ। और वह वहां से चुपचाप लौटने लगा। तभी उसे याद आया कि कल करवा चौथ का व्रत आने वाला है। उसने वहां से लौटकर करवा और अन्य ढेर सारा सामान इकट्ठा किया और अपनी बहन के घर लेकर के पहुंच गया। बहन और उसकी सास ने बहुत प्यार से उसका स्वागत सत्कार किया। जब वह अपने घर पहुंचा तो माँ ने पूछा, क्या तुमने अपनी बहन से बदला ले लिया? बंडा बोला, माँ वह तो मुझे ही सबसे ज़्यादा प्यार करती है, ऐसी बहन से भला कौन बदला लेगा। अब तो बंडा अपनी बहन के घर हर करवा चौथ पर करवा और अन्य सामान लेकर जाने लगा। सब लोग भाई बहन के प्यार से बहुत ही खुश थे। हे करवा चौथ माता, तुमने छोटी बहू के जैसे दुख के दिन फेरे, उसी तरह अपने अन्य व्रत करने वाली माता बहनों को दुखों से दूर करना और सुहागिनों को उनका सुहाग अक्षय कर उनको सब प्रकार से संतानों सहित सुख संपत्ति प्रदान करना। बोलो चौथ माता की जय। तीसरी कथा समाप्त, चौथी कथा प्रारंभ। एक साहूकार के सात बेटे और एक बेटी थी। सातों भाइयों तथा बहन में आपस में बहुत ही ज़्यादा प्रेम था। यहाँ तक कि वे सातों भाई अपनी बहन के साथ ही भोजन किया करते थे। लेकिन बहन का विवाह हो जाने के बाद भाई जब भी भोजन करते, बहन को याद करके और फिर अनमने मन से भोजन किया करते थे। जब कार्तिक मास से पहले बेटी विदा होकर के घर आई तो घर में खुशियां छा गईं। अब बहन भाई मिल बैठ करके भोजन करने लगे। कार्तिक कृष्ण पक्ष में करवा चौथ का व्रत किया जाता है। घर में लड़कों की बहुएं, माँ और बहन सभी ने व्रत रखा था।
शाम को सातों भाई भोजन करने बैठे तो उन्होंने बहन को भोजन करने के लिए कहा। बहन बोली, आज तो वह चंद्रमा निकलने पर अर्घ देकर ही भोजन करेगी। भाई चुप होकर भोजन करने को तैयार हो गए, पर सबसे छोटा भाई बहन से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था। उसने सोचा कि बहन चंद्र के निकलने तक भूख कैसे सहन कर सकेगी। उसने भाइयों के सलाह से वृक्ष के सहारे सीढ़ी लगाई और चलनी के पीछे दीपक रख कर उसके प्रकाश को चंद्रमा बता दिया और भोली बहन को अर्घ देने को कहा। भाइयों ने इस तरह बहन से अर्घ दिलाकर उसे भोजन करने को कहा। बहन ने अपनी भाभियों से भी भोजन करने को कहा, किंतु उन्होंने भाइयों के द्वारा छल किया जाना बताकर ननद को भी भोजन करने से मना किया। फिर भी भोली बहन ने भाइयों के बहकाने में आकर भोजन कर ही लिया। बहन जब भोजन करने बैठी तो पहले ग्रास में बाल निकला, दूसरा कौर मुंह तक पहुंचने पर कुत्ते ने कान फटफटाए। इस तरह दो अपशकुनों के बाद भी बहन ने भाइयों के साथ कुछ भोजन तो कर ही लिया, लेकिन तभी उसकी ससुराल से उसके पति की तबीयत खराब होने की खबर आ गई। वे छोटे भाई को लेकर जब तक ससुराल पहुंची तब तक पति की मृत्यु हो चुकी थी। वहां उसकी मौत पर भारी कोहराम मचा हुआ था। माँ ने अपनी लड़की को ससुराल भेजते समय समझाया था कि जब वह पति के गांव पहुंचे तो घर जाते समय रास्ते में जो भी बड़े व्यक्ति और स्त्रियां मिलें उनके पांव छूती जाना और आशीर्वाद प्राप्त करना। उसने ऐसा ही किया। जब वह पति के घर पहुंची तो वहां का हाल देखकर हतप्रभ रह गई। मुख से एक बार चीख निकली और फिर वह गुमसुम सी एक ओर बैठ गई। उसकी सास ने उसे धरती पर पड़े पति को पास लेकर के बिठाया। कुछ देर बाद वह जोर जोर से डकारने लगी और बोली, हाय हाय, भूल से व्रत को भंग कर दिया। हे गणेश जी महाराज, आप मुझे क्षमा कर दो, मेरा अपराध क्षमा कर दो। वह इस तरह कहती हुई जोर जोर से रोने लगी। तभी शंकर पार्वती माता उधर से निकले। उसकी सास ने उसे धरती पर पड़े पति के पास लाकर बिठाया। कुछ देर बाद वह जोर जोर से रोने लगी और बोली, हाय, भूल से व्रत को भंग कर दिया। हे गणेश जी महाराज, आप मुझे क्षमा कर दो, मेरा अपराध आप ही क्षमा करोगे, आप तो बड़े दयालु हो। इस तरह वह कहती और जोर जोर से रोती जाती थी। तभी शंकर पार्वती जी वहां से निकले। पार्वती जी ने हाल जानकर कहा, हे स्वामी, यह तो बहुत ही कम उम्र में विधवा हो रही है, यह अपना शेष जीवन कैसे काटेगी? प्रभु, आप कुछ कीजिए। शंकर भगवान बोले, प्रिय, आपका कहना तो सही है, किंतु अपराध तो गणेश जी के प्रति हुआ है, वही इसे संभालेंगे। उन्होंने गणेश जी से सुहागिन बने रहने के लिए कुछ करने को कहा।
तभी गणेश जी ने व्रत खंडन करने की उसकी भूल को क्षमा करके और कहा कि अब अगली करवा चौथ का व्रत करने में भूल ना करे। तब उसका पति राम राम कहकर उठ बैठा और बोला, आज तो मैं बहुत सोया हूँ। घर में आनंद छा गया। बहू ने वर्ष के सभी चौथ माता के व्रत किए। सभी चौथ माताओं ने कार्तिक की सबसे बड़ी करवा चौथ का व्रत करके अखंड सौभाग्य पाने की बात कही। तब उसने कार्तिक आने पर करवा चौथ का व्रत विधि पूर्वक पूर्ण किया और अपने पति सहित सुख से रहने लगी। अब वह प्रतिवर्ष करवा चौथ का व्रत हंसी खुशी किया करती थी। हे करवा चौथ माता, आपने जिस तरह से साहूकार की बेटी को व्रत करने पर पति को दीर्घायु प्रदान कर उसे सौभाग्य दिया, उसी तरह प्रसन्न होकर सभी व्रत करके इस कथा को पढ़ने सुनने वाली देवियों को भी उत्तम और अखंड सौभाग्य प्रदान करना। एक बार जोर से बोलिए, चौथ माता की जय। बोलो श्री गणेश भगवान की जय। बोलो पार्वती मैया की जय। बोलो शंकर भगवान की जय। करवा चौथ व्रत कथा समाप्त।